Hello friends, आज हम बात करेंगे और एक नए क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि सामान्य ज्ञान यानी जनरल नॉलेज के हैं और ये सेट नंबर 33 है। तो यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हमारी गैलेक्सी की आकृति कैसी है? तो सर्पिलाकार। पृथ्वी किस गैलेक्सी का भाग है? तो मिल्की वे का। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति। सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध। किस गति के कारण पृथ्वी पर ऋतु होती है? तो परिक्रमण गति के कारण। दिन और रात कहां बराबर होते हैं? तो विषुवत रेखा पर। लाल ग्रह किसे कहा जाता है? तो मंगल ग्रह को। दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो 111 किलोमीटर। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? तो कोटोपैक्सी। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो कोटोपैक्सी। विश्व की सबसे गहरी झील कहां स्थित है? तो रूस में बैकाल झील। समुद्री जल में कौन सा लवण अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सोडियम क्लोराइड। भारतीय राज्यों में सर्वाधिक लंबी तटरेखा किस राज्य की है? तो गुजरात की। सबसे छोटी तटीय सीमा किस राज्य की है? तो गोवा की। अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो कोचीन को। दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो गोदावरी नदी को। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो सतलज नदी पर। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? महानदी पर। भारत में सबसे ज्यादा गर्म स्थान कौन सा है? तो चूरू, जो राजस्थान का एक जिला है। जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं हो उसे कहा जाता है तो प्रागैतिहासिक काल। आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया? तो कुत्ता को। मानव ने आग का प्रयोग किस काल में आरंभ किया? नवपाषाण काल। मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो तांबा का। मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी? तो गेहूं। प्रसिद्ध पशुपति की मुहर कहां से मिली है? तो मोहनजोदड़ो से। सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार कहां से प्राप्त हुआ है? तो मोहनजोदड़ो से। सत्यमेव जयते उक्ति कहां से ली गई है? मुंडक उपनिषद से। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद। सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? तो धननंद का।
जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? महावीर। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो वैशाली में। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? तो चाणक्य। अर्थशास्त्र किसकी रचना है? तो कौटिल्य की। चंद्रगुप्त मौर्य के महल के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो पटना से। शीशे के सिक्के किस वंश के शासकों ने चलाए? तो सातवाहन वंश। सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी। केसर का सर्वाधिक उत्पादन कौन सा राज्य करता है? तो जम्मू कश्मीर। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी को। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो गोविंद वल्लभ पंत सागर झील। भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी गई है? तो प्रस्तावना को। भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? तो छह। संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया है? चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो रूस के संविधान से। संविधान में कुल मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो 11। भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित है? तो संसद में। निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? तो संसद के किसी भी सदन द्वारा। भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो 12। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनीत किए जाने वाले सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दो। राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो राज्यपाल। वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्यों में विधान परिषद विद्यमान है? तो छह राज्यों में। भारत में राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत। भारत का नेपोलियन किस गुप्त शासक को कहा जाता है? तो स्कंद गुप्त को। भारत पर हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ? तो स्कंद गुप्त के।
नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो कुमार गुप्त। एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किसके समय में हुआ? राष्ट्रकूट। महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो नरसिंह वर्मन प्रथम ने। कश्मीर में मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ललितादित्य मुक्तापीठ ने। सोमनाथ मंदिर को किस मुस्लिम आक्रमणकारी ने लूटा? तो महमूद गजनवी ने। अस्थाई सेना की प्रथा किसने प्रारंभ की? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। सर्वप्रथम किस सुल्तान ने सिंचाई कर लगाया? तो फिरोज शाह तुगलक ने। अजमेर में किस प्रसिद्ध सूफी संत की दरगाह है? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की। नामदेव कहाँ के संत थे? तो महाराष्ट्र के। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तलवंडी में। भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो बाबर। हुमायूं नामा की रचना किसने की? तो गुलबदन बेगम ने। शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो सासाराम में। अकबरनामा की रचना किसने की? तो अबुल फजल ने। दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया? तो शाहजहां ने। जहांगीर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी कौन था? तो कैप्टन हॉकिंग्स। गुरुमुखी लिपि के जनक कौन थे? तो गुरु अंगद। खालसा सेना की स्थापना तथा पाहुल पर्व का प्रवर्तक कौन था? तो गुरु गोविंद सिंह। किसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया तथा रन जैकोबिन क्लब का सदस्य बना? तो टीपू सुल्तान ने। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब की गई? तो 1600 ईस्वी में। अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच निर्णायक वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? तो 1760 ईस्वी में। प्लासी की लड़ाई किन दो पक्षों के बीच हुई? तो सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच। कोलकाता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो 1774 ईस्वी में। सहायक संधि किसने लगाई? लॉर्ड वेलेजली ने। सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो हैदराबाद। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को प्राप्त है? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक को। समाचार पत्रों से प्रतिबंध किसने हटाया? तो चार्ल्स मैटकॉफ ने। भारत का पहला वायसराय कौन था? तो लॉर्ड केनिंग। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन।
10 मई अठारह को सिपाही विद्रोह कहां से प्रारंभ हुआ था? तो मेरठ से। अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। बिहार में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किस राजा ने किया? तो कुमार सिंह ने। अठारह के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? तो सिपाहियों द्वारा चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। इटली के एकीकरण का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो मैजिनी को। रूसी क्रांति कब शुरू हुई? तो 1917 को। शुद्धि आंदोलन किसने चलाया था? तो दयानंद सरस्वती ने।